नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, आदाब। एक बार पुनः आप सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन, आभार। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे समायोजन टॉपिक को। कंप्लीट डिस्कशन रहेगा और डेफिनेट आज का ये वीडियो एक प्रश्न आपको एग्जाम में देके जाएगा। समायोजन के टॉपिक में सबसे महत्वपूर्ण यदि प्रश्न होगा तो वो होगा रक्षात्मक युक्तियों के बारे में, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा बेसिक पढ़ते हैं और समझते हैं कि समायोजन क्या है। समायोजन लिखा है, थ्योरी लिखने की आपको आवश्यकता नहीं है, सिर्फ एक बात समझनी है, क्या ये कोई व्यक्ति है, पर्सन है, ये है वातावरण जिसको हम एनवायरनमेंट कहेंगे। इन दोनों के बीच जीवन भर क्या रहता है, सिंपल सी बात है, संघर्ष रहता है, कॉन्फ्लिक्ट रहता है। और इस संघर्ष में यदि इस व्यक्ति की जीत हो जाती है, यदि ये व्यक्ति अपनी नीड, अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति कर लेता है, तो ऐसे व्यक्ति को हम क्या कहते हैं, समायोजित व्यक्ति कहते हैं कि इस व्यक्ति ने क्या कर रखा है, समायोजन कर रखा है। सिंपल सी भाषा में एक बात समझनी है, वातावरण के अनुसार ढल जाता है या फिर इस वातावरण को अपने अनुसार ढाल लेता है, ऐसे व्यक्ति को हम क्या कहेंगे, समायोजित व्यक्ति कहेंगे। महत्वपूर्ण परिभाषाओं में सिर्फ चार परिभाषाएं हैं और इन चार में एक ही याद रखनी है लास्ट टाइम तक। सबसे पहले समझते हैं इन चारों में से पहली परिभाषा है व्हाइट की। क्या लिखा है, समायोजन द्विमुखी प्रक्रिया है। यहां द्विमुखी का मतलब है एक है वातावरण, दूसरा है व्यक्ति। याद कैसे रखेंगे, व्यक्ति जो होता है, इंसान जो होता है, वो या तो काला होता है या फिर कैसा होता है, गोरा होता है, मोस्टली व्हाइट होता है। तो व्हाइट से लिंक करना है दो चीजों पर, यानी द्विमुखी पर। द्विमुखी का मतलब क्या होगा, वातावरण या व्यक्ति। दूसरी परिभाषा स्किनर की, समायोजन एक प्रकार का अधिगम है। समायोजन से हम क्या करते हैं, सीखते हैं। सीखने को समायोजन किसने कहा है, स्किनर ने कहा है। तो स से स्किनर हो जाएगा, स से सीखना हो जाएगा, याद रखना। अगली परिभाषा है कोलमैन की, तनाव से निपटने का प्रयास है। तनाव जो होते हैं, दबाव जो होते हैं, उनसे निपटने का प्रयास क्या है, समायोजन है। ऐसी बात कही है कोलमैन ने, याद नहीं। अगली परिभाषा है, सबसे महत्वपूर्ण परिभाषा है बोरिंग लैंगफील्ड की परिभाषा। क्या लिखा है, समायोजन एक प्रक्रिया है जिसमें प्राणी यानी इंसान अपनी आवश्यकताओं और इनको पूरा करने वाली परिस्थितियों के साथ संतुलन बनाए रखता है। ये कि ये परिभाषा फर्स्ट ग्रेड में सेफर के नाम से पूछी गई है, तो याद रखना ये सेफर ऑप्शन में मिले तो सेफर भी आप कर सकते हैं।
अगला बिंदु है समायोजन की विशेषताएं। ज़्यादा याद नहीं रखनी, एक लाइन आपको दिमाग में रखनी है। समायोजन एक सतत परिवर्तन और संतुलन स्थापित करने की प्रक्रिया है। समायोजन क्या है? निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। परिवर्तन होता है, व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन होता है और हम संतुलन बनाने की कोशिश प्रयास करते रहते हैं। ये है समायोजन की मुख्य विशेषताएं। समायोजित व्यक्ति के लक्षण क्या है? मोटा मोटी यह देखा जाए तो सम, संवेगात्मक स्थिरता, एक प्रकार से संवेगों पर नियंत्रण एक व्यक्ति करता है, ये एक सबसे बड़ी मुख्य विशेषता है। संतुलित व्यक्तित्व है, ये भी एक विशेषता है। इसके अलावा छोटे मोटे जैसे कॉन्फिडेंस होता ही होता है, कार्यक्षमता अधिक होती है। बाकी जो पॉजिटिव आंसर बनेगा वो समायोजन समायोजित व्यक्ति के लक्षण होंगे। ठीक है,
आज की क्लास का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट रक्षात्मक युक्तियां। हर बार यहां से प्रश्न आता है, अच्छे से टू द पॉइंट समझेंगे। दो तरह से यहाँ प्रश्न बनते हैं। पहला ये कि तीन ऑप्शन में ये डाले जाते हैं, एक ऑप्शन में ये रहेगा। पूछा जाएगा इनमें से कौन सा अप्रत्यक्ष विधि का उदाहरण है या अप्रत्यक्ष विधि से संबंध रखता है। दूसरा प्रश्न का प्रकार ये होगा, कोई भी एक एग्जाम्पल होगा और उसमें ये पूछा जाएगा ये कौन सी रक्षात्मक युक्ति का उदाहरण है। सबसे पहले समझते हैं प्रत्यक्ष विधि, डायरेक्ट मेथड, जिसमें कोई भी हमारी समस्या होती है उस समस्या का हम डायरेक्ट सॉल्यूशन निकालते हैं। दूसरा होता है अप्रत्यक्ष विधि, इसमें समस्या का समाधान हम अप्रत्यक्ष तरीके से एक प्रकार से बहाने ढूंढकर उसको समायोजन करने का प्रयास करते हैं। तो प्रत्यक्ष विधि में सबसे पहला पॉइंट है बाधाओं को दूर करना। इसमें जो भी हमारी समस्या आ रही है उस समस्या का हम दूर करने का प्रयास करते हैं। दूसरा है वैकल्पिक रास्तों का चुनाव, यदि उस समस्या का समाधान नहीं मिल रहा है तो हम अन्य रास्ते खोजते हैं। तीसरा है लक्ष्य का प्रतिस्थापन। ऐसा हम मान लीजिए हमने लक्ष्य बना लिया है, जिस लक्ष्य को हम पा नहीं सकते, जिस लक्ष्य को हम पार नहीं कर सकते, तो फिर लक्ष्य को हमें बदलना पड़ेगा। ये हमारा तीसरा पॉइंट रहेगा। चौथा है विश्लेषण व निर्णय के आधार पर, कोई समस्या है उसको हम निर्णय के आधार पर यदि उस समस्या का समाधान निकालते हैं तो ये भी क्या है, प्रत्यक्ष विधि का उदाहरण रहेगा। और पांचवा है आक्रामक व्यवहार। सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा अप्रत्यक्ष विधि और इनको अच्छे से समझते हैं। सबसे पहला है प्रक्षेपण, इंग्लिश में इसे बोला जाता है प्रोजेक्शन। दूसरा है युक्तिकरण, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है रेशनलाइजेशन। तीसरा है क्षतिपूर्ति, चौथा है प्रतिगमन, चौथा पांचवा है समन और दमन, विस्थापन, उदात्तीकरण, तदात्मीकरण। पहले इनको डिटेल से समझते हैं, फिर इनको शॉर्ट में समेटते हैं। सबसे पहला है प्रक्षेपण, प्रोजेक्शन। इसमें क्या होता है, सिंपल सा एक लॉजिक याद रखिएगा, जो भी कमियां हैं उस कमियों को हम दूसरे पर थोपते हैं। एग्जाम्पल सुनिएगा, जैसे नाच न जाने आंगन टेढ़ा, ये किसका एग्जाम्पल है, प्रक्षेपण का। दूसरा एग्जाम्पल सिंपल सा सुनिएगा, कोई विद्यार्थी फेल हो जाता है और फेल होने के बाद ये कहता है कि टीचर ही खराब थे, हमारी स्कूल ही खराब थी। इसका मतलब कमी खुद की थी लेकिन दोष दूसरे पर डाल दिया। किसका एग्जाम्पल है, प्रक्षेपण का। तीसरा एग्जाम्पल सुनिएगा, कोई भी क्रिकेटर जीरो पर आउट हो जाता है और फिर ये कहता है कि नहीं रे पिच ही खराब थी। ये भी किसका एग्जाम्पल है, ये आपका प्रक्षेपण का यानी प्रोजेक्शन का। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, किसका एग्जाम्पल रहेगा, प्रक्षेपण का। I hope इतना काफी है समझने के लिए। अगला पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। दूसरा है युक्तिकरण, इंग्लिश में इसे बोला जाता है रेशनलाइजेशन। इसके दो तीन और नाम हैं याद रखना। परिमेयकरण एक ही बात है, तार्किकरण ये भी एक ही बात है, औचित्यकरण, विवेकीकरण इसके ही नाम है। युक्तिकरण में क्या होता है, सिंपल से याद रखिएगा, इसमें हमारी जो विफलताएं होती हैं उस पर हम तर्क देने की कोशिश करते हैं। जैसे अंगूर खट्टे हैं, अब लोमड़ी है उसको अंगूर मिल नहीं रहे हैं, है ना, प्रयास करके भी वो प्राप्त नहीं कर रही है, फिर वो तर्क देगी ये अंगूर तो खट्टे हैं। जैसे नींबू मीठे हैं। जैसे मैं एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ, एक एलडीसी है, बाबू है, और प्रमोशन लिस्ट में उसका नाम नहीं आया, मैनेजर की पोस्ट पर उसका नाम नहीं आएगा, फिर वो एलडीसी बाबू क्या कहेगा, नहीं रे एलडीसी ही अच्छी है मैनेजर से तो, है ना। ये तरीका किसका है? ये युक्तिकरण का है। एक और एग्जाम्पल सुनिएगा, जैसे आईपीएल में बोली लगती है और कोई खिलाड़ी है उसका आईपीएल में नाम नहीं आता है, लिस्ट में नाम नहीं आता है, फिर वो क्या कहेगा, नहीं रे मेरा तो अगर नाम आ भी जाता तो भी मैं भाग नहीं लेता। ये किसका एग्जाम्पल रहेगा? युक्तिकरण का रहेगा। जैसे एक और एग्जाम्पल सुनिएगा, जैसे मान लो आपका REET में सिलेक्शन नहीं होता है, भगवान करे ऐसा ना हो, तो आप क्या कहेंगे, नहीं रे REET में क्या पड़े हैं, REET में तो मेरो हो जातो तो भी मैं क्या करतो, एक महीने ज्वाइनिंग लेतो को नहीं। ये किसका एग्जाम्पल रहेगा? युक्तिकरण रहेगा। I hope अच्छे से समझ आ गया होगा, काफी है। अगला देखते हैं क्षतिपूर्ति, जिसको इंग्लिश में कहते हैं कंपनसेशन। क्या रहेगा इसमें? सिंपल सा आप समझिएगा, कड़ी मेहनत से दूसरे क्षेत्र में बाजी मारना। कड़ी मेहनत करके हम दूसरे क्षेत्र में उस कमी को तो पूरा नहीं कर पाते हैं, लेकिन दूसरे क्षेत्र में हम बाजी मार लेते हैं, उसे कहते हैं क्षतिपूर्ति। एग्जाम्पल सुनिएगा, जैसे छोटे कद की लड़की ऊंची हील की सैंडल पहनती है, यह किसका एग्जाम्पल बनेगा? क्षतिपूर्ति का, है ना। रंग सांवला है, काला है, लेकिन आवाज में दम है, बोलने का ढंग अच्छा है, ये किसका एग्जाम्पल रहेगा? क्षतिपूर्ति का रहेगा। I hope अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। पढ़ाई में तो बच्चे क्या रहते हैं, कमजोर रहते हैं, लेकिन खेल कूद में वाह, ये किसका एग्जाम्पल रहेगा? क्षतिपूर्ति का। चलिए नेक्स्ट, प्रतिगमन, रिग्रेशन। इसमें याद रखना, एक ही नाम याद रखना, क्या कि वापस लौटा जाता है। इसमें जो हमारी पुरानी यादें हैं, बचपन के जो दिन हैं, उन उनमें हम लौटने का प्रयास करते हैं। ऊपर वाले जो मैंने लिखे हैं इंपॉर्टेंट हैं, याद रखना, सीक्वेंस से मैंने डाले हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, ये पांच सात इंपॉर्टेंट है, बाकी के नीचे वाले डिस्कस करेंगे। हम बात कर रहे थे प्रतिगमन में। जैसे देखो, एक आठ वर्षीय बालक अपने छोटे भाई की तरह घुटने चलता है, किसका एग्जाम्पल बनेगा? प्रतिगमन का। एक और सुनिएगा, जैसे एक प्रौढ़ व्यक्ति है और वो माँ की गोदी में मैं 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 कर रहा है, है ना, बच्चों की तरह रो रहा है, किसका एग्जाम्पल रहेगा? प्रतिगमन का रहेगा। I hope काफ़ी है, इतना याद रखेंगे तो हो जाएगा, निकल जाएगा प्रश्न, क्योंकि प्रश्न नए एग्जाम्पल बनेंगे और इतना समझ पाएंगे तो काफ़ी रहेगा। अगला है समन और दमन। समन सप्रेशन, जिसमें आपको सिर्फ एक बात याद रखनी है, जानबूझकर यदि हम किसी विचार को भुलाते हैं, कोई इच्छा है उसको दबाने का प्रयास करते हैं, उसे कहा जाता है समन। एग्जाम्पल सुनिएगा, जैसे सुबह सुबह दूध वाले से या अखबार वाले से मान लीजिए कोई झगड़ा हो जाता है और उस झगड़े को देखकर हम ये कहते हैं कि यार एक को तो रोज कोई काम है, जान दे पर ये किसका एग्जाम्पल रहेगा? समन का रहेगा। दूसरा है दमन, रिप्रेशन। इसमें क्या होता है, इसमें जो हमारी इच्छाएं होती हैं, जो हमारे विचार होते हैं, जो हमारी कष्टदायी घटनाएं होती हैं, उसको हम अपने आप भूलने का प्रयास करते हैं। सिंपल सा याद रखिएगा कि हम कब भूल गए यानी पता ही नहीं चलता, और इसमें जो हम बुलाते हैं उसमें हमें पता रहता है। तो ये इतना ही फर्क है दोनों में, जैसे किसी परिचित की मृत्यु होना और धीरे धीरे इसे हम भूल जाना, ये है दमन का एग्जाम्पल। I hope इतना काफ़ी है। अगला विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट सबसे इंपॉर्टेंट है, याद रखना। इसमें क्या होता है, सिंपल सा याद रखिएगा, अन्य के गुस्से को अन्य पे उतार देना। जैसे एग्जाम्पल सुनेंगे तो और मजा आ जाएगा। जैसे सास बहू में झगड़ा होने पर बहू द्वारा अपना गुस्सा बर्तनों पर, बच्चों पर या अपने पति पर डालना, ये किसका एग्जाम्पल रहेगा, विस्थापन का। यानी गुस्सा किसी और पर था, निकाल दिया किसी और पर। I hope इतना काफी है समझने के लिए। जैसे बच्चों के तौर पे यदि एग्जाम्पल बनाया जाए, छोटे बच्चों की अगर बात करें तो स्कूल में बच्चों की पिटाई होती है और घर पे आगे वो अपने छोटे भाई हैं उनको कूटते हैं, खिलौनों को तोड़ते हैं, तो सिंपल सा एग्जाम्पल रहेगा, विस्थापन हो जाएगा। नेक्स्ट है पलायन। नाम से ही पता लग रहा है पलायन कर जाना। इसका मतलब क्या है, एक प्रकार से छुप जाना। किसके डर से कि यार बाहर तो कोई कष्ट है, उस समस्या का हम समाधान नहीं निकाल पाते हैं, अपने आप को कमरे में बंद कर लेते हैं कि यार मेरे को नहीं हुआ ये समस्या का मैं धाप गया हूँ। ये किसका एग्जाम्पल रहेगा, पलायन का। जैसे ये समायोजन का सबसे निम्न तरीका है, याद रखना। जैसे एक व्यक्ति अपने आप को कमरे में बंद कर लेता है, किस प्रकार के रक्षात्मक युक्ति का एग्जाम्पल रहेगा, पलायन का, याद रखना। नेक्स्ट है आत्मीकरण, एसिमिलेशन, एक प्रकार से आत्मसातीकरण हम कह सकते हैं, और एक है तादात्मीकरण, दोनों लगभग सेम है। इसमें होता है आइडेंटिफिकेशन, इंग्लिश में बोला जाता है आइडेंटिफिकेशन। क्या होता है, अपनी जो पहचान होती है वो हम किसी बड़े व्यक्ति से बिलोंग कर देते हैं, अपनी जो पहचान है वो बड़े व्यक्तियों से कर देते हैं। वो किसका एग्जाम्पल रहेगा, तादात्मीकरण का रहेगा, आइडेंटिफिकेशन का रहेगा। जैसे दसवीं में छात्र फेल होने पर यह कह देना कि सचिन भी तो फेल हो, लेकिन वो की है आज क्रिकेट को भगवान है, दुनिया को भगवान है। तो ऐसे समायोजन कर लेना, ये किसका एग्जाम्पल रहेगा, आइडेंटिफिकेशन, बड़े व्यक्ति से बिलोंग कर देना। जैसे अपने हीरो की तरह हेयर स्टाइल रखना, है ना, अपने को किसी, अपने जो पसंदीदा खिलाड़ी होता है, पसंदीदा एक्टर होता है, उससे बिलोंग कर देना, ये क्या रहेगा, आत्मीकरण रहेगा, एसिमिलेशन रहेगा। जैसे अपना कोई हीरो है, मान लीजिए सलमान खान है, उसकी तरह बच्चे हेयर स्टाइल रखना, उसके तरह वेशभूषा रखना, कपड़े भी उस तरह के पहनना, बोलने का प्रयास, बोलने का ढंग है वो भी बड़े व्यक्ति जो अपना आइडियल बना रखा है उसके बोलने का प्रयास करना। तो ये है आत्मीकरण और तादात्मीकरण का कंसेप्ट, सिंपल याद रखिएगा। अपनी जो पहचान है वो बड़े व्यक्ति से हम बिलोंग कर देते हैं, अपने को हम किसी अपने आइडियल से जोड़ देते हैं, तो वो इन दोनों के एग्जाम्पल बनेंगे। लगभग दोनों सेम है, ऑप्शन में आपको एक ही मिलेगा, टेंशन नहीं लेना। लास्ट पॉइंट, दिवास्वपन। दिवास्वपन, इसमें क्या होता है, कल्पना में पूरी करना। कोई चीज़ है हम पूरी नहीं कर पाते हैं, उसे हम कल्पनाओं में पूरी करते हैं। खासतौर पे ये जैसे, जैसे शारीरिक निर्योग्यता वाले बच्चे होते हैं, विकलांग बच्चे होते हैं, जैसे मान लीजिए वो खेल कूद में, दौड़ में, साइकिल चलाने में, इस तरह की एक्टिविटीज़ को नहीं कर पाते हैं, फिर वो क्या करते हैं, उसका समायोजन करने के लिए वो कल्पना ही कर सकते हैं, है ना। तो ये रहेगा आपका दिवास्वपन, जिसमें हम कल्पना ही करके अपनी जो समस्या है, कष्ट है, उसका समाधान निकालने का प्रयास करते हैं, समायोजन करने की कोशिश करते हैं। जैसे शादी ना होने पर कल्पनाओं में घोड़ी पर बैठना, कि घोड़ी पर बैठे हैं सगला नाच रहे हैं, आपा मजा ले रहे हैं। कहने का मतलब ये किसका एग्जाम्पल रहेगा? द्विस्वपन का। I hope अच्छे से समझ आ गया होगा। और आज का लास्ट पॉइंट है अंतःक्षेपण, इंपॉर्टेंट है याद रखना। अंतःक्षेपण क्या है? एक प्रकार से आत्मीकरण का गहन रूप है। और इसका मैं एक सिंपल एग्जांपल आपको देना चाहता हूं। जो आपकी एक मूवी आई थी, नाम था तानाजी, उसमें एक बच्चे का वीडियो वायरल था। क्या था वो सीन देखकर वो बच्चे की आंखों में आंसू थे। इसका मतलब उस बच्चे ने उस घटना से खुद को जोड़ लिया था। वो किसका एग्जाम्पल था? अंतःक्षेपण। एक प्रकार से दुखद घटना को देखकर आंसू आ जाना, हम आपके दिल में रहते हैं, ये भी किसका एग्जाम्पल है? एक प्रकार से अंतःक्षेपण का। तो ये आज के इंपॉर्टेंट क्लास थी, I hope अच्छे से समझ आ गई होगी। मैं चाहूंगा एक बार फिर से रिवीजन किया जाए केवल इन सब का, ये इंपॉर्टेंट है। प्रक्षेपण में क्या था? अपना दोष किसी दूसरे को देना। युक्तिकरण क्या था? असफलताओं पे तर्क देना। क्षतिपूर्ति क्या था? एक क्षेत्र में कमी है लेकिन दूसरे क्षेत्र में हम बाजी मार लेते हैं, क्षतिपूर्ति। प्रतिगमन क्या था? रिग्रेशन क्या था? एक प्रकार से हम पुराने दिनों में लौटते हैं, पीछे मुड़ के चलते हैं, एक प्रकार से प्रतिगमन रहेगा। समन में क्या रहेगा? दमन में क्या रहेगा? समन में हम चीजों को जानबूझकर बुलाते हैं और दमन में कब भूल गए ये पता ही नहीं चलता। विस्थापन क्या होता है? एक प्रकार से डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है? अन्य का गुस्सा हम अन्य पे निकाल देते हैं। सास बहू का झगड़ा हुआ और निकाल रहे हैं अपने पति पे, बर्तनों को तोड़फोड़ कर रहे हैं। एग्जाम्पल किसका बनेगा? विस्थापन का। और उदात्तीकरण में एक प्रकार से उदार हो गए, एक प्रकार से हम चीज़ों को एक्सेप्ट कर लेते हैं, वो क्या रहेगा? उदात्तीकरण रहेगा। और तादात्म्यीकरण, आइडेंटिफिकेशन, किसी बड़े व्यक्ति से अपने को जोड़ लेते हैं, वो रहेगा आपका तादात्म्यीकरण। थोड़ा सा हम माफ़ी चाहेंगे क्योंकि एक पॉइंट को हमने मिस कर दिया है, आपने देखा है या नहीं देखा वो एक अलग बात रहेगी, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे छः नंबर में क्या था? विस्थापन, और यहाँ डायरेक्ट मैंने लिख दिया है पलायन आठ नंबर पे। इसका मतलब यहाँ एक पीडीएफ मिस हुई है जहाँ सात नंबर लिखा था और सामने लिखा था उदात्तीकरण। लेकिन किसी प्रकार का कोई टेंशन नहीं लेना है। इसी वीडियो में मैं फिर से आपको उदात्तीकरण अच्छे से समझा देता हूँ ताकि आपको लिखने की भी आवश्यकता ना पड़े। समझिए, उदात्तीकरण इंग्लिश में बोलते हैं सब्लिमेशन। इसमें क्या होता है याद रखना, ये शोधन के नाम से भी आता है, कई बार मार्गंतीकरण, शोधन, परिशोधन ऐसे भी लिखा हुआ आता है, याद रखिएगा एक ही है। सब्लिमेशन में क्या होता है? उदारवादी बनना, एक प्रकार से हम कह सकते हैं जो हमारी इच्छाएं हैं, जो हमारी एनर्जी है, ऊर्जा है, उसको हम सामाजिक कार्यों में प्रतिस्थापन कर देते हैं, सामाजिक कार्यों में लगा देते हैं। जो हुआ उसे एक्सेप्ट करते हैं, स्वीकार करते हैं, किसी प्रकार के कोई तर्क बहाने देने की आवश्यकता नहीं है। सिंपल सा आप याद रखिएगा, एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ वो समझिएगा। जैसे एक फेमस एग्जाम्पल है, नाम सुना होगा आपने, रत्नावली, और उस उनकी डांट फटकार सुनकर जो हमारे तुलसीदास जी थे, उन्होंने अपना जो प्रेम था, एक प्रकार से पत्नी पत्नी का, पति पत्नी का प्रेम होता है, उस प्रेम को किसी अन्य जगह पे लगा दिया था, राम भक्ति में लगा दिया था, और वो महान साहित्यकार बने थे, है ना। अपनी ऊर्जाओं को किसी अन्य सामाजिक कार्यों में प्रतिस्थापन कर देना, ये क्या है आपका उदात्तीकरण है। I hope अच्छे से आपको समझ आ गया होगा। अब चलिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर हम डिस्कस कर लेते हैं।
हालांकि क्वेश्चन की संख्या बहुत है, इसलिए थोड़े ही क्वेश्चन करेंगे, जो इंपॉर्टेंट है वही करेंगे, REET में आए हुए सारे करेंगे। बाकी ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम में इसी वक्त में डाल दूंगा, खुद आप प्रयास कीजिएगा, क्योंकि मैं करवाऊंगा तो सेशन काफी लंबा हो जाएगा। चलिए पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा तनाव को कम करने का अप्रत्यक्ष तरीका है? विश्लेषण और निर्णय, रुकावट को दूर करना, लक्ष्यों का प्रतिस्थापन, और चौथा है उदात्तीकरण। तो राइट आंसर रहेगा उदात्तीकरण, क्योंकि ये क्या है, अप्रत्यक्ष तरीका। सिंपल आंसर बनेगा। पुराने प्रश्न हैं, थोड़े सिंपल पूछे गए थे। तनाव को कम करने के अप्रत्यक्ष ढंग को क्या कहते हैं, क्या कहेंगे, ये मैं नहीं बताऊंगा, आपको करना है। तीसरा प्रश्न है, रक्षा तंत्र बहुत सहायता करता है हिंसा से निपटने में, दबाव से निपटने में, थकान से निपटने में, अजनबियों से निपटने में। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर दो, दबाव तनाव होते हैं उनसे हम निपटने का प्रयास करते हैं। अगला प्रश्न है, समायोजन से तात्पर्य स्वयं का विभिन्न परिस्थितियों में अनुकूलन करना है, अच्छी बात है, ताकि संतुष्ट किया जा सके। किस चीज़ को हम संतुष्ट करते हैं तब हम समायोजित होते हैं, दूसरों को, प्रेरकों को, उद्देश्यों को, आवश्यकताओं को। तो शुरुआत में बताया था मैंने, अपनी जो आवश्यकताएं होती हैं, नीड होती हैं, उनको हम यदि संतुष्ट कर लेते हैं तो हम कैसे होंगे, समायोजित होंगे। अगला प्रश्न है, शारीरिक निरोगिता वाले व्यक्ति के लिए निम्न में से कौन सी युक्ति रक्षा तंत्र में सबसे संतोषजनक होगी? तादात्म्यीकरण, विवेकीकरण, अतिकल्पना, इनमें से कोई नहीं। तो सिंपल आंसर बनेगा option number three, official answer तीन ही होगा। और देखिए तादात्म्यीकरण आइडेंटिफिकेशन किसी व्यक्ति से हम जोड़ के थोड़ी बता रहे हैं, विवेकीकरण अपनी जो असफलता है उस पर तर्क थोड़ी दे रहे हैं, तो ये दोनों तो बनेंगे नहीं। और यहाँ पे खास तौर पे दे रखा है जो हमारी फिजिकल डिसेबिलिटी है, एक प्रकार से विकलांग वाले जो बच्चे हैं उनको ध्यान में रखते हुए ये प्रश्न डिजाइन किया गया है। जैसे कोई विकलांग बच्चा है वो खेल कूद में सामान्य बच्चों की तरह भाग नहीं ले पाता है, तो वो जो एक प्रकार से समायोजन करता है, साइकिल नहीं चला पाता है, तो वो समायोजन कैसे करेगा, वो अपनी कल्पनाओं से करेगा, ठीक है ना। तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर थ्री। बाकी कईयों ने क्षतिपूर्ति भी मान रखा था, तो ऑप्शन में है ही नहीं, और क्षतिपूर्ति सब तौर के सभी बच्चों के लिए होता है, है ना। उसमें एक क्षेत्र की कमी को हम दूसरे क्षेत्र में पूरी कर लेते हैं, है ना। इसमें भी होता है, विकलांग बच्चे भी एक क्षेत्र में दूसरे क्षेत्र में पूर्ति करते हैं, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमें जाना है। कुछ लोगों का कहना है कि जब बालकों को गुस्सा आता है तो वे खेलने के लिए चले जाते हैं। अच्छा प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है। जबकि वे पहले से अच्छा महसूस नहीं करते और उनके व्यवहार में निम्न में से कौन सा रक्षा तंत्र इसमें काम में आएगा, तो सीधा सिंपल आंसर बनेगा विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट, मैंने बता रखा है। अगला प्रश्न है, कौन सा सिद्धांत व्यक्त करता है कि मानव मस्तिष्क एक बर्फ की चट्टान के समान है, अधिकांश छिपी रहती है, ये उसमें चेतन के तीन स्तर हैं। तो सिंपल आंसर बनेगा सिगमंड फ्रायड का जो मनोविश्लेषणवादी सिद्धांत है, ये आंसर बन जाएगा। अगला प्रश्न है शारीरिक, ये हम कर चुके हैं, फिर से हो गया। अगला प्रश्न है देखो, निम्न में से कौन सी रक्षात्मक युक्ति नहीं है, जो नहीं है वो आपको बताना है, ये मैं नहीं बताऊंगा, कर लेंगे आप। अच्छे समायोजन की विशेषता क्या है? देखो आज मैंने समायोजन का टॉपिक पढ़ाया, मैंने समायोजन की विशेषता कहीं नहीं पढ़ाई, मैंने कुसमायोजन आपको नहीं पढ़ाया, क्योंकि यदि आपने जितना मैंने पढ़ाया समायोजन को उतना आपको समझ लिया तो इतना कॉमन सेंस आपके अंदर है कि समायोजन की विशेषता आपको बताएं। भाई आप नेगेटिव आंसर निकाल लीजिए, अनियमित दिनचर्या ये तो नेगेटिव आंसर है, तो समायोजन की विशेषता थोड़ी हो सकती है। संवेगात्मक अस्थिरता तो ये थोड़ी हो सकता है, संवेग तो बच्चे के स्थिर होते हैं, नियंत्रण कर पाता है, उसे हम समायोजित व्यक्ति कहते हैं। कार्य क्षमता अधिक होती है, कॉन्फिडेंस होता है, तो ये आत्मविश्वास में कमी नेगेटिव आंसर। सहनशीलता ये हो सकता है, तो ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, करने की जरूरत नहीं।
व्यक्तित्व समायोजन की प्रत्यक्ष विधि है, ये प्रत्यक्ष विधि में देख लो आप, प्रक्षेपण अप्रत्यक्ष, प्रतिगमन, शोधन, ये तीनों क्या है, अप्रत्यक्ष है, बाधा निराकरण हो जाएगा। पुराने प्रश्न है लेकिन थोड़े से प्रैक्टिस के लिए ज़रूरी है, और बाकी की आप कर पाएंगे, थोड़े से अच्छे लेवल के प्रश्न लेकर आते हैं, करिए। ये प्रश्न मैंने कम्युनिटी टैब में डाला था कि निम्न में से कौन सा कथन सत्य है, जो सही है वो आपको बताना है। तो जीवन समायोजन की विशिष्ट क्रिया है, दूसरा है समायोजन व्यक्तिगत प्रक्रिया है, तीसरा है समायोजन वह प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति मनोवैज्ञानिक और शारीरिक संतुलन बनाए रखने का प्रयास करता है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर थ्री। चलिए अगला प्रश्न है, ये आप कर लेंगे, कर लेंगे, कर लेंगे। क्या है, समायोजन की प्राथमिक जिम्मेदारी होती है, है ना, स्वयं शिक्षक की, ठीक है। चलिए तनाव को कम करने के प्रत्यक्ष उपाय कौन सा होगा, ये आप पीडीएफ शेयर कर दूंगा, आप आराम से कर पाएंगे क्योंकि सिंपल। अगला पॉइंट है समायोजन की समस्याएं। सिलेबस में कुसमायोजन का टॉपिक भी लिखा है, लेकिन टू द पॉइंट आप यदि समायोजन को अच्छे से समझ लेंगे तो कुसमायोजन को लिखने की भी आपको आवश्यकता नहीं होगी। तो सबसे पहली समस्या है तनाव, और इसको इंग्लिश में कहते हैं टेंशन। सिर्फ एक बात याद रखनी है, तनाव क्या होता है, यदि हम अपनी क्षमताओं को कम आंक लेते हैं तो ऐसी स्थिति में हम अपने आप को कैसा फील करते हैं, तनाव में फील करते हैं। जैसे पीछे REET का एग्जाम 25 अप्रैल को प्रस्तावित था, ठीक उससे 10-15 दिन पहले हर एक विद्यार्थी कैसा फील कर रहा था, तनाव में फील कर रहा था। क्यों कर रहा था? क्योंकि अपनी जो क्षमताएं हैं, अपनी जो तैयारी है उस पर कॉन्फिडेंस नहीं था। अपनी जो क्षमताएं हों उनको वो खुद ही कैसा फील कर रहा था, कम आंक रहा था कि यार मेरा पता नहीं क्या होगा, औरों ने कितनी तैयारी कर रखी है। जैसे इसका सिंपल सा एग्जाम एग्जाम्पल आप समझ सकते हैं, परीक्षा वाले दिनों छात्रों की जो स्थिति है वो कैसी होती है, तनावपूर्ण होती है। तो ये आप याद रखेंगे। दूसरा है दबाव, जिसको हम कहते हैं स्ट्रेस। अपनी इच्छा के विरुद्ध कार्य करना, ये क्या होता है, सिंपल सी भाषा में दबाव कहते हैं। आप कोई भी काम कर रहे हैं, इसमें आपकी इच्छा नहीं है, आप किसी दूसरे के दबाव में यदि काम कर रहे हैं तो उसे हम कहते हैं स्ट्रेस यानी दबाव। जैसे घर वालों के कहने पर बड़े भाई को छोटे भाई के साथ स्कूल जाना, बड़ा भाई बड़े बच्चों के साथ स्कूल जाना पसंद करता है, लेकिन वही बात है घर वालों के कहने पर छोटे भाई के साथ स्कूल जाना पड़ता है। क्यों? क्योंकि दबाव है, स्ट्रेस है, ठीक है। अगला पॉइंट है दुश्चिंता, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं एंजाइटी। और ये क्या होता है, एक प्रकार से आग लगना, जलन, दूसरे को देखकर जलन। क्या होता है, चेतन व अचेतन मन के बीच का जो संघर्ष होता है उस स्थिति को हम कहते हैं दुश्चिंता। क्या एग्जाम्पल है इसका कि परीक्षा में एक छात्र के दूसरे साथी से यानी दूसरे छात्र से कम नंबर आना। अक्सर हम देखते हैं विद्यार्थियों में प्रतिस्पर्धाएं होती हैं, लेकिन उस प्रतिस्पर्धा में अपने साथी से कम नंबर आ जाता है तो वो कैसी फील करता है, दुश्चिंता की स्थिति को फील करता है। अगला पॉइंट है भगनासा या कुंठा, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है फ्रस्ट्रेशन।
क्या होता है? असफलताओं से मिलने वाली निराशा को क्या कहते हैं? मनोविज्ञान की भाषा में कहा जाता है भग्नाशा या कुंठा। बार बार प्रयास करते हैं, बार बार असफलताएं का सामना करना पड़ता है, बार बार हम उस चीज़ से निराश होते हैं, ऐसी स्थिति को हम कहते हैं भग्नाशा या कुंठा। एग्जाम्पल आप सुन पा रहे होंगे कि पांचवी बार भी REET की तैयारी करने के बाद सफलता हाथ न लगने पर यह कह देना कि मेरे भाग्य में नौकरी लिखी ही नहीं थी, यह किसका एग्जाम्पल हो जाएगा आपका? भग्नाशा का। सिंपल इतना ही समझना है। और लास्ट है आपका पांचवा पॉइंट, सबसे इंपॉर्टेंट लगा के चलिएगा, द्वंद्व, जिसको हम कहते हैं संघर्ष या कॉन्फ्लिक्ट। क्या होता है? एक से अधिक ऐसी सकारात्मक या नकारात्मक परिस्थितियां जिसमें से किसी एक को चुनना या छोड़ना पड़े तो उसे हम क्या कहते हैं? मानसिक द्वंद्व कहते हैं, अंतर्द्वंद्व कहते हैं, कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं। कुर्ट लेविन एक व्यक्ति था, संवेगात्मक द्वंद्व से उत्पन्न परिस्थिति का वर्णन करते हैं। चार इनके प्रकार बताते हैं। पहला प्रकार है ग्राह्य ग्राह्य अंतर्द्वंद्व, इंग्लिश में इसे बोला जाता है अप्रोच अप्रोच कॉन्फ्लिक्ट। दूसरा नाम भी देखने को मिलता है पहुंच पहुंच अंतर्द्वंद्व। तीनों एक ही हैं। होता क्या है इसमें, जो दोनों स्थितियां होती हैं वो कैसी होती हैं? सकारात्मक होती हैं, पॉजिटिव होती हैं। और सिंपल सी बात है, कोई चीज़ पॉजिटिव होगी, सकारात्मक होगी, उसे हम क्या करेंगे? ग्रहण करेंगे। ग्रहण से आपका क्या हो जाएगा? ग्राह्य हो जाएगा। तो दो बार ग्राह्य लिखा है, इसका मतलब दोनों बार स्थितियां कैसी हैं? सकारात्मक है। एग्जाम्पल सुनिएगा, दो सरकारी नौकरी एक साथ लगना, दो सुंदर स्त्रियों के प्रस्ताव एक साथ मिलना, है ना, शादी के लिए। तो ये दोनों एग्जाम्पल किसके हो जाएंगे आपके? ग्राह्य ग्राह्य अंतर्द्वंद्व के। I hope समझ आ गया होगा। दूसरा है इसका अपोजिट, परिहार परिहार मानसिक द्वंद्व, अवॉइडेंस अवॉइडेंस कॉन्फ्लिक्ट। इसमें क्या होता है, दोनों ही स्थितियां नकारात्मक आती हैं, नेगेटिव आती हैं, उसको हम बोलते हैं परिहार, एक प्रकार से उसको छोड़ना, परिहार, है ना। तो ये आप इससे लिंक कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल आप देख पा रहे होंगे, जब बालक को न तो खेलना पसंद हो और न ही पढ़ना पसंद हो, तो ये कैसे, कैसा द्वंद्व है? ये है आपका परिहार परिहार द्वंद्व का एग्जाम्पल। तीसरा है ग्राह्य परिहार अंतर्द्वंद्व। ऊपर वाले तीनों सबसे इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या होता है, एक बार ग्राह्य लिखा है, इसका मतलब एक बार स्थिति कैसी होगी? सकारात्मक होगी। एक बार परिहार लिखा है, इसका मतलब एक बार स्थिति कैसी होगी? नकारात्मक, यानी एक पॉइंट नेगेटिव होगा। इंग्लिश में आप इसे आराम से कह पाएंगे अप्रोच अवॉइडेंस कॉन्फ्लिक्ट, एक सकारात्मक दूसरा नकारात्मक परिस्थिति, तो इसे हम कहते हैं ग्राह्य परिहार अंतर्द्वंद्व। और एक और प्रकार बताया है जिसमें दोहरा ग्राह्य परिहार यानी बहु उपागम परिहार, तो ये भी आप थोड़ा सा याद रख पाएंगे। चलिए अब आप पुराने अच्छे प्रश्न है वो अभी कर लेते हैं, देख लेते हैं। सत्ताईस का प्रश्न करेंगे। एक छात्र जो कक्षा में अपने अध्यापक की डांट सुनकर घर आकर अपने छोटे भाई को डांटता है, यह उदाहरण निम्न में से किस रक्षा कवच से संबंधित है? तो ये क्या है? डिस्प्लेसमेंट है, विस्थापन है, प्रतिस्थापन है, ऑप्शन नंबर थ्री रहेगा।
ये भी अच्छा प्रश्न है, एक विद्यार्थी स्वयं की असफलता का दोष असहयोगी कारकों को देता है, तो सिंपल सा आंसर बनेगा प्रक्षेपण, प्रोजेक्शन बनेगा, अपना दोष दूसरे पे निकालना। ये भी कर लेते हैं, एक आठ वर्षीय बालक अपने छोटे भाई की तरह घुटनों पर चलता है, है ना, पीछे लौटना क्या किसमें जाएगा, प्रतिगमन में जाएगा। ठीक है, ये हो गया। अगला देखो, प्रतिरक्षा है, ये नहीं करेंगे, कर लेना आप, ये भी आप ही करना। हम्म, बच्चे की तरह रोना, देखो बच्चों की तरह रोना, ये फिर से किसका आंसर बन गया आपका, रिग्रेशन का बन गया। अगला प्रश्न है और बहुत ही अच्छा प्रश्न है, एक बालक बहुत प्रयत्न करने पर भी विज्ञान के विषयों में उत्तीर्ण नहीं हो पाता, ठीक है, विज्ञान में फेल हो रहे, अपनी पूरी कोशिश से भाषा विषय में, जो उसकी भाषा है, लैंग्वेज है, हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत वगैरह, उत्तम सफलता प्राप्त कर लेता है, उनमें अच्छा स्कोर करता है। निम्न में से इस बालक में कौन सी समायोजन युक्ति का प्रयोग हुआ है? तो देखो दमन है, प्रक्षेपण है, इन दोनों का तो कोई किसी प्रकार से संबंध है नहीं, कोई दूसरे पर दोष देना ऐसी तो कोई बात कही गई नहीं, इसका मतलब इन दोनों में आंसर बनेगा। देख लेते हैं, औचित्य स्थापन, औचित्य स्थापन को हम कहते हैं रैशनलाइजेशन, युक्तिकरण कह सकते हैं, परिमेयकरण कर सकते हैं, विवेकीकरण कह सकते हैं। औचित्य स्थापन में क्या होता है, मैंने सिंपल आपको एक लाइन में बताया था कि अपनी जो विफलताएं होती हैं उन पर हम तर्क देते हैं, तो यहाँ पर तर्क नहीं दिया जा रहा, यहाँ एक क्षेत्र की कमी दूसरे क्षेत्र में पूरी हो रही है, तो सिंपल आंसर बन, बनेगा इसका क्षतिपूर्ति, जो आपका कंपनसेशन है, आपका क्षतिपूर्ति है, कड़ी मेहनत से दूसरे क्षेत्र में बाजी मारना एक क्षतिपूर्ति का आंसर बनेगा। ये आंसर गलत गलत प्रिंट हुआ है इस बुक में, इस पर नहीं जाना आपको, ऑप्शन चार सही आंसर करना है, ठीक है। एक विकलांग बालक अधिक परिश्रम करके कक्षा में प्रथम आने का प्रयास करता है, तो किसमें रखोगे आप, क्षतिपूर्ति में रखोगे, क्योंकि इसमें हर तरह के बालक आएंगे। एक क्षेत्र से कमी दूसरे क्षेत्र में पूरी, इसका मतलब तो क्षतिपूर्ति ही होगा। फिर से वही प्रश्न देखो घुमा फिरा के लाया गया है कि छोटे कद की लड़की ऊंची एडी के जूते पहन रही है, तो ये किस प्रकार का है, ये भी क्या है, क्षतिपूर्ति है। लंबी नहीं है लेकिन लंबी दिखना चाहती है, है ना, तो ये हो जाएगा। अगला प्रश्न है देखो, ये आप कर लेना, आराम से बन जाएगा, चार ऑप्शन पढ़ोगे तो। एक बीएड विद्यार्थी प्रवेश परीक्षा देता है, असफल रहता है, सबसे कहता है कि मैं अध्यापक बनना ही नहीं चाहता। अरे बनना तो चाहता है लेकिन तू फैला गया, तर्क दे रहा है, ये तर्क दे रहा है तो किसमें जाएगा, युक्तिकरण में जाएगा। किसी व्यक्ति द्वारा अपने अस्तित्व को भूलकर दूसरे व्यक्ति के गुणों अवगुणों का अनुकरण करना, तो ये आइडेंटिफिकेशन में जाएगा, मैंने ऊपर थ्योरी में बताया था, आइडेंटिफिकेशन यानी तादात्म्यकरण, ठीक है। बाकी के ये अच्छे प्रश्न जरूर हैं लेकिन सिंपल हैं, मेल नहीं है, जो गलत है वो आपको बताना है। अंतर्मुखी अपने में खुश रहना, ठीक है। प्रक्षेपण दोष दूसरों पर डालना, ठीक है। युक्तिकरण अपना गुस्सा दूसरों पर उतारना, ये गलत है। प्रतिगमन क्या है, पुरानी आदतों में लौटना, ये ठीक है। युक्तिकरण ये नहीं होगा, युक्तिकरण का ये गलत है, युक्तिकरण में होता है असफलता पे तर्क दिए जाते हैं, ठीक है। ये आप कर पाएंगे, मुझे पता है, कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। फोर्टी टू कर लेंगे, फोर्टी थ्री कर लेंगे, फोर्टी फोर कर लेंगे। फोर्टी फोर क्या है, ऐसी सुरक्षा प्रक्रिया जिसके अंतर्गत कोई व्यक्ति अपने विचारों क्रियाओं को दूसरे व्यक्ति के अनुरूप बनाने का प्रयास करता है, वही बात हो गई आइडेंटिफिकेशन वाली, तो कर लेंगे। हाँ ये प्रश्न करते हैं।
समायोजन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा कोई जीवधारी यानी प्राणी अपनी आवश्यकताओं और इन आवश्यकताओं की संतुष्टि से संबंधित परिस्थितियों में संतुलन बनाए रखता है। ये परिभाषा किसकी है? ये फर्स्ट ग्रेड 2015 का प्रश्न है। याद रखना, ये मैंने बताया था आपको सेफर ऑप्शन में मिले तो सेफर करना है। सेफर के नाम से ये परिभाषा पूछी जा चुकी है। बाकी आपको दोनों ऑप्शन में मिलेंगे नहीं, बोरिंग व लिंगफील्ड मिले तो वो भी आप आंसर कर सकते हैं, दोनों सेम है। चलिए अगला प्रश्न है, ये छोटे छोटे प्रश्न आप करेंगे, आपके लिए प्रैक्टिस दी जा रही है, ठीक है ना। एक ये प्रश्न है, लिंक तो नहीं है फिर भी देख लेते हैं। निम्न में से कौन सा कारण बच्चे में अनुशासनहीनता का कारण बनता है? तो बच्चे में सबसे ज़्यादा अनुशासनहीनता का कारण बनता है भय से। क्रोध भी होता है लेकिन क्रोध उच्च स्तर का माना जाता है, लेकिन भय जो होता है बच्चे भय से बहुत डरते हैं। जो भय है एक प्रकार से अंधेरे से भय लगता है उनको, तो ये भय जो है वो उनको अनुशासनहीनता उत्पन्न करता है। ऑप्शन एक रहेगा इसका तो सही उत्तर। ठीक है, ये दो लास्ट की ओर करेंगे फिर अपनी क्लास कंप्लीट रहेगी। किसी व्यक्ति के समक्ष धनात्मक लक्ष्य उपलब्ध हों, कितने? दो। दोनों ही कैसे हैं? धनात्मक लक्ष्य, दोनों सकारात्मक बात की है, परंतु दोनों को प्राप्त करने की स्थिति में नहीं है, तो उस द्वंद्व को क्या कहेंगे? तो सिंपल आंसर बनेगा ग्राह्य। ग्राह्य ग्राह्य दो बार आ जाएगा। लास्ट प्रश्न है, मनोवैज्ञानिकों के अनुसार दुश्चिंता के समय व्यक्ति का तना लगाव कैसा रहेगा? बढ़ जाता है, घट जाता है, शून्य हो जाता है, कभी घटता है कभी बढ़ता है। याद रखना इसका आंसर ऑप्शन नंबर एक रहेगा, बढ़ जाता है। दुश्चिंता एक प्रकार से चिंता की स्थिति है ना, और उस स्थिति में हमारा किसी अन्य चीज़ के प्रति, जैसे हम मोबाइल में लगे रहते हैं, हम किसी और वस्तु में लगे रहते हैं, तो उसके प्रति हमारा लगाव होता है वो बढ़ जाता है, है ना। तो इसका आंसर एक रहेगा। तो ये आज की हमारी क्लास थी, टू द पॉइंट कंप्लीट समायोजन की क्लास थी। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हमने डिस्कस किए हैं, कुछ प्रैक्टिस के लिए आप लोगों के लिए भी छोड़े हैं, और ये पीडीएफ अभी आपको मेरे Telegram channel update by Nk पर शेयर की जा चुकी है। आप देख लेना, सारे प्रश्न कर लेना, प्रैक्टिस कर लेना, और भी अच्छे लेवल के प्रश्न हैं आपके पास तो आप अपनी बुक से ज़रूर कीजिएगा। बाकी जितनी मैंने थ्योरी बताई है, जितने मैंने सिंपल सिंपल आंसर से कंसेप्ट को क्लियर कराया है, वो आप लास्ट टाइम तक जब भी एग्जाम हो ज़रूर याद रखिएगा, क्योंकि एग्जाम एग्जाम्पल हो सकता है रिपीटेड हो, हो सकता है एग्जाम्पल नए बनाए जाएं, लेकिन जो कंसेप्ट है वो वही रहेगा। तो आई होप सेशन काफ़ी लंबा हो गया है, कुछ मिस्टेक हुई है बोलने में हुई है, तो उसके लिए क्षमा प्रार्थी रहेंगे। तब तक के लिए थोड़ा सा मुझे भी समय दीजिएगा नेक्स्ट टॉपिक तैयार करने में। अगला टॉपिक हमारा रहेगा व्यक्तिगत विभिन्नता, जिस पर हम एक क्लास में उसको कंप्लीट डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए हैव ए नाइस डे, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपनी पढ़ाई में व्यस्त रहिए। Thank you so much, bye bye. Like share आपकी मर्जी रहेगी। Thank you, bye bye.